स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। I have come across a lot of comments बहुत कुछ चल रहा है, बहुत कुछ। और it's literally so damn ugly जो भी कुछ सामने आया है कि मुझे डिस्कस करने में भी हेजिटेशन हो रही है। पोस्ट बनी है रेडिट पे एंड उस पोस्ट में बहुत कुछ लिखा गया है। बताया गया है कि कैसे बहुत कुछ कर रहा है Zahid in the other house Delta. And उसको मैं डिटेल में यहाँ डिस्कस नहीं करूँगी, ना मैं स्क्रीनशॉट डाल रही हूँ, ना मैं पोस्ट को रेफ़र कर रही हूँ, क्योंकि there have been times जब मैंने एक्सप्रेसली अगर लिंक भी दिया हो या फिर स्क्रीनशॉट भी डाला हो तो अक्सर ये कहा जाता है कि you know ये तो सेफ़ खेल रही है, क्योंकि इसको you know ये चाहिए कि कोई इस पर ना आ जाए बात तो ये वहाँ का रेफरेंस डाल देती है। नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही, बट डेफिनेटली एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि uh, जो भी बातें सामने आई है उससे हमारी बा हमारी लाइफ पे उतना इम्पैक्ट नहीं होगा, है ना, जितना कि इस टाइम पे Sahiba की लाइफ पे होगा। मैं करना नहीं चाहती थी ये डिस्कस, बट इतना कमेंट्स में है, इतना हर जगह है ये बात का जिक्र। जाहिद और उसके दोस्त डेल्टा में पार्टी एंड ऑल तो करते हैं, पर उसके अलावा और भी कुछ था बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक टाइप। ठीक है, मैं कमेंट यहाँ पे छोड़ रही हूँ, ये कमेंट आया है and I am hiding the user name.
तो अगर
तो जाहिद ये सब कुछ कर रहा है तो मुझे लगता है कि हम सब की लाइफ से ज़्यादा अगर किसी की लाइफ पे इम्पैक्ट आएगा तो वो Sahiba की लाइफ पे होगा। Honestly at this point of time, how much ever I dislike her, still I will never wish this upon her कि उसके साथ ऐसा कुछ हो, कि ये सच निकले। एंड I hope कि वो इस बात की तह तक जाए, सिर्फ अपने लिए, अपने मेंटल पीस के लिए।
अगर वो
कुछ भी नहीं करती है तो वो इग्नोरेंस में जिएगी, and for some duration, some time, few years, it can be a bliss for her, but at a later stage in life this can definitely prove to be very bad. एक रिलेशनशिप में ऐसा कुछ हो रहा है या हुआ है या शक है, अपने आपको अब जितना लंबे टाइम के लिए अंधेरे में रखोगे आप उतना डिल्यूजन में रहोगे। अगेन Sahiba की मर्जी वो करे ना करे, because उसकी ऐसी स्टेट है कि वो ऐसे निकल भी नहीं सकती, घर से ही बाहर नहीं जा रही वो, है ना। अब ऐसे में इतना कुछ सहना, इतना कुछ झेलना, ये बहुत बहुत ज़्यादा है उसके लिए। And may God give her strength, may Lord Krishna give her strength, may Allah give her strength.
है कि
मैंने लॉर्ड कृष्णा बोला तो लोग सोचेंगे देखो देखो उसको, मुझे पता है वो मुस्लिम है और क्योंकि मैं हिंदू हूँ तो मैं चाहती हूँ कि मेरे प्रभु भी उस पर कृपा करें, क्योंकि वो मुस्लिम है तो मैं चाहती हूँ कि अल्लाह कुछ ना कुछ ऐसा कर दें उसकी लाइफ में कि सब कुछ सही निकले और ऐसा सच ना ही निकले तो बेहतर है। शक तो ऑनेस्टली मुझे आ भी रहा था, जिस तरीके से ये जिम जा रहा है, जिस तरीके से अपने आप पे ध्यान, जब ये Sahiba के साथ जिम जाता था used to avoid it more often, है ना। अभी बहुत कुछ बदल गया है और वो दिख रहा है। और ये चार चार बजे डेल्टा से आना या फिर डेल्टा मैं, मैं डेल्टा जाऊंगा, मैं डेल्टा में सोऊंगा, मैं ये सब कुछ थोड़ा अजीब है। बट उसके बाद भी पार्टी वार्टी करना is a different thing, cricket खेलना is a different thing.
बट औरतों का इन्वॉल्वमेंट आप समझ रहे हैं? मैं खुल के नहीं बोलूँगी। ये कितनी गंदी बात है, छी। काश ऐसा सच ना निकले, क्योंकि अगर ये सच निकलता है it can be very damaging for Sahiba. And फिर उसको ज़िंदगी भर के ट्रस्ट इशू होंगे, क्योंकि आदमी पे तो उसे सब कुछ ही डाल दिया ना, सब कुछ निशावर कर दिया। तो बस इस बात को वो वेरीफाई कर सकती है बड़े आराम से, सीसीटीवी तो लगे होंगे, है ना, बिल्डिंग में, तो एक बार चेक करवा ले। क्या बुराई क्या है? कुछ भी तो गलत नहीं है। आप सिर्फ एक इंसान का सच इस्टेब्लिश कर रहे हो, आप अंधेरे में नहीं रह रहे हो, आप एक बुद्धू वाली लाइफ नहीं जी रहे हो जहाँ पे मेरा पति मेरा देवता है, चाहे वो कुछ भी करे, ऐसा नहीं होता। पति देवता तब होता है जब वो एक्चुअली में देवता जैसा एक्ट करता है। दानव की तरह हरकतें कर रहा है तो उसको देवता तब भी बोलना, ये एक औरत की फूलिशनेस है। एंड मुझे समझ में आता है लोग बहुत मैनिपुलेटिव होते हैं, बीबी अरे मेरी प्यारी बीबी ओली लिली, ये सब करके ना they try to sort of camouflage a lot of things. But एक औरत को हमेशा थोड़ा सा और अवेयर, थोड़ा सा और अपनी सिक्स सेंस के साथ चलना होता है कि you know अगर ये अपनी बॉडी बना रहा है ज़्यादा, अपने आप पे ज़्यादा ध्यान दे रहा है तो अच्छा है, बट क्या बात है, क्या बात है, थोड़ा सा जान लो। फ़ोन पे हल्का बहुत, ये नहीं कि पागलों की तरह अरे क्या क्या करो क्या करो क्या, वो भी गलत है। बस एक बैलेंस होना चाहिए। मैं तो समझ भी नहीं सकती उसकी स्टेट अभी क्या है। साहिबा का व्लॉग भी बहुत नॉर्मल आया है एंड ऑफ कोर्स वो ये शो नहीं करेगी, व्यूज़ कम किसी को नहीं करने, पैसा तो अल्टीमेटली सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी शक क्लियर भी नहीं हुआ होगा एकदम से, तो चीज़ें दिखाई नहीं जाएंगी बट बैकग्राउंड में होंगी, जैसे इन लॉज के टाइम होंगी। तो I don't think कि वो ऐसी है कि वो अंकित की शादी या अभिषेक की ना अटेंड करे क्योंकि you know religious extremism, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। What I think is कि मे बी ये बातें अभी हैं, ये बातें कहीं ना कहीं उसको इम्पैक्ट करी होंगी, कर भी सकती हैं। और वो जो इसका स्टेज चल रहा है, क्रूशियल स्टेज ऑफ लाइफ, उसमें तो हज़ार गुना कि अभी इंसान कुछ कर भी नहीं सकता, you know एक नन्ही सी जान आएगी जिसके ऊपर दोनों का साया रहे, ये एक औरत चाहती है, एक औरत का यही इंस्टिंक्ट रहता है हमेशा। तो ऐसे में मैं भी चाहती हूँ कि ये सब झूठ निकले, मैं भी चाहती हूँ कि कुछ सच ना निकले, मैं भी चाहती हूँ कि ये रूमर के तौर पे निकले। पर जिस तरीके से वो पोस्ट जब मुझे बताया गया, आ, मैं ऑनेस्ट, बहुत ऑनेस्ट रहूँगी इस इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कि जब मुझे कमेंट में पता लगा ये बना है रेडिट पे and all, I saw lot of comments on Sahiba's vlog as well. I immediately went to Reddit and I open it. मेरा अकाउंट नहीं है, मैंने इसको उस पर ऑनलाइन चेक करा and as I type delta मुझे समझ में आ गया क्या क्या था। एंड uh, हाँ, बहुत ही ज़्यादा मैं शॉक्ड हुई because मुझको एक ऐसा भी लगता है ग्रीडी, गोल्ड डिगर, बदतमीज़, ये वो, बट ऐसा नहीं लगा था कि ये इस हद तक भी गिर सकता है। एंड I hope ना गिरा हो, I hope so, because एक लड़की की ज़िंदगी, आप देखो क्या है ना, अभी ये लड़की ने या इसके भाई ने या इसके परिवार ने नहीं सोचा कि मैडम के एक्स की लाइफ ख़राब हो सकती है, कि मैडम के बच्चे की लाइफ ख़राब हो सकती है। पर we are humans, हाँ, हम तो हम तो सोचेंगे ना इंसानों की तरह।
हम सेल्फिश लोमड़ियों की तरह नहीं सोचेंगे, है ना? हम साहिबा और जनाब और उनके फैमिली से ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट जो ह्यूमन है, जिनकी ह्यूमन नेचर है, जिनका दिल सॉफ्ट है, कंपैशनेट है, वो चाहेंगे कि साहिबा के साथ भी अच्छा हो, वो चाहेंगे मैडम के साथ भी बुरा ना हो, कि मैडम को कभी जनाब ना धोखा दे, इवन तो उनको धोखा मिलेगा ही, घूम के तो कर्म आता है ना, पर हम बुरा नहीं चाहेंगे, बस इतना है। और साहिबा के लिए बोलूँगी कि you need to be strong at this point of time. No, I don't like her for a lot of reasons. आप एक औरत की बेटी बन के रह रहे हो, बट खुद आपने और आपके भाई ने और आपके परिवार ने उसी औरत की बेटी को एक्सेप्ट नहीं करा। एट the same time किसी आदमी का हक नहीं बनता, अगर ये सच है तो, कि वो इतना नीचे गिर जाए या इतना घटिया हो जाए कि वो पार्टियां करे अपने दोस्तों के साथ हर तरीके की, और इतना मतलब इतना नज़रों में नीचे गिर जाए कि फिर उठ ना पाए। और उसके और ये सब तब, मतलब यार मैं ये क्या बोल रही हूँ, ये सब तब जब उसके पैसे यूज़ कर रहा है, तो पैसे ना भी यूज़ करता तो क्या हक था उसका ये सब करने का। हमारे सोसाइटी के ना स्टैंडर्ड्स मेस्ड अप हो गए। कितने लोग कहते हैं कि you know Sahiba ने इतना करा, अरे को ये सब नहीं करना चाहिए था, वो ना भी करती ना ये सब, वो एक नॉर्मल वाइफ होती विदाउट बीइंग टू रिच और विदाउट बीइंग समवन जिसने इतना स्पेंड करा अपने हस्बैंड पे और इन लॉज पे, तब भी उसका हक है लॉयल्टी, और ये नॉन नेगोशिएबल होता है। मुझे वो बात याद आ गई कि फ्लाइंग बीस्ट ने एक व्लॉग बनाया था, उसमें एक रिसर्च डिस्कस करी थी फ्लाइंग बीस्ट ने कि सबसे ज़्यादा अभी हस्बैंड अपनी वाइफ को चीट करते हैं वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी होता है। मैं बोलूँगी वाह भाई वाह, मतलब एक औरत जो अपने लाइफ के इतने बड़े पड़ाव पे होती है, वहाँ पे उसको इमोशनल सपोर्ट देने के बजाय कोई आदमी इतना सेल्फिश कैसे हो सकता है कि अपने डिज़ायर्स पूरे करने के लिए वो बाहर जाए। जो भी अपनी वाइफ को चीट करते हैं ड्यूरिंग their pregnancy और अदरवाइज एज वेल, मैं ये बोलूँगी कि फिर आप लोगों से घटिया कोई है नहीं और हो भी नहीं सकता। अगर जाहिद ने चीट करा है साहिबा को और बात सच है तो फिर उससे तो घटिया कोई हो ही नहीं सकता, और अगर उसने नहीं करा तो फिर बेकसूरी का सबूत देना इतना मुश्किल तो होगा नहीं। जो बेकसूर होता है वो तो दो मिनट में प्रूव कर सकता है अपनी सच्चाई, और आजकल के सीसीटीवी के दौर में तो सब कुछ एकदम प्रूव हो जाता है। बाकी इतना बोलूँगी कि साहिबा को, मैडम को, जनाब को यही होता है रिश्तों में जब ये गंदगी फैल जाती है ना, अगर ऐसा सच है तो तो ये इसलिए फैलती है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके पूरे घर की नींव गंदगी पे ही थी, which is an extra marital affair between madam and जनाब। मैं कह रही हूँ कि जाहिद ने कुछ ना करा हो, यही होप करती हूँ, बट अगर उसने इस तरीके से चीट करा है तो ये वही बात है जो कि आज तक जनाब नहीं समझे, क्योंकि जनाब ने किसी और के साथ करा। अब वो तो ह्यूमन था नहीं, है ना, मैडम के लिए वो इंसान के बराबर था नहीं। चीट करो, आगे बढ़ो, शादीशुदा हो तब भी चीट कर लो, बच्चा छोड़ दो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। अब यहाँ पे जब खुद की बहन के साथ कुछ ऐसा होते हुए सुना भी होगा तो एक बार को रूह कांप गई होगी, है ना। फिर वही कह रही हूँ कि काश ये सच ना हो, ये बात तो ढकी छुपी रह ही जाएगी।
क्योंकि ये व्लॉगर्स हैं, पब्लिक लाइफ जीते हैं, ये कभी भी ऐसी बातें सामने नहीं लाएँगे। पर बहुत सारे सोर्सेज आज के टाइम पे है जो कि इंटरनल इन्फॉर्मेशन सामने रख देते हैं। अफसोस, उनके हाथ में भी अब इन्फॉर्मेशन देने का तरीका आ गया है। अफसोस क्यों? हमारे लिए अफसोस नहीं, व्लॉगर्स के लिए, क्योंकि पहले फेक कर करके अपनी झूठी ज़िंदगी को आगे रखते थे। अब झूठा बहुत कुछ दिखाते हैं और सच्चाई पीछे से अपने आप दूसरे लोग दिखा भी देते हैं और बता भी देते हैं। तो यही बोलूँगी कि सच्चाई दिखाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं से सच सामने आ ही जाता है। तो बस यही थी मेरी पॉडकास्ट ऑन that delta वाला टॉपिक। बहुत लोगों ने बोला था तो इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता था कमेंट को, पर डेफिनेटली जैसे मैं एड्रेस कर सकती थी मैंने करा, without really interfering in this matter, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा है फॉर Sahiba. करंटली उसकी लाइफ पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाल सकता है and I don't wanna add any mental stress to her life, but सच को भी नज़रअंदाज करके जीने में कोई भलाई नहीं होती। Turn your blind eye towards a truth which can decide कि आपकी लाइफ में जो इंसान है वो सही है कि नहीं, या वो सिर्फ आपको इस्तेमाल कर रहा है, आपके पैसे को यूज़ कर रहा है, आपके नेम और फेम को यूज़ कर रहा है, ultimately to lead a pathetic life, a life which is full of all of these ugly things जो मैं डिस्कस भी नहीं कर रही हूँ इन डिटेल। नहीं, फिर ये बच्चों को खाना खिलाती रही जिसमें कैट्स, डॉग्स, गौ माता और बर्ड्स सब आते हैं। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।